डियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वाचिंग सी एनर राई डियर फ्रेंट्स काफी दिनों से आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि सर आप से ऑनलाइन क्लास पढ़ना चाहते हैं किस तरह से आप से जुड सकते हैं ये बताईए और मेरे ये डाउट हैं मेरे वो डाउट हैं सबसे यादा जो डिमांड आ रही है वो केंद्री विद्या चाहते हैं और वो कहते कि सर यह डाउट्स बगएरा मेरे किलियर नहीं उपा रहे हैं और आप से हम पढ़ना चाहते हैं आप मेरे टाइम जो है धोड़ा जितना भी बचा हुआ है इसको बढ़िया से हम चाहते हैं कि आप तैयारी कर लें और आप से हम जुड़ना चाहते हैं किस तरह से जुड़ सकते हैं इसका तरीका बताईए अपना कोई कॉटक नमबर दे दीजिए अपना कोई वाटसप नमबर दे दीजिए क्लास 11 के हैं क्लास 12 के स्टुड़न को कुछ टॉपिक में दिक्कात आ रही है उनके कुछ टॉपिक क्लियर नहीं है वो टॉपिक अपना पढ़ना चाहते हैं वो यह कह रहे कि सर मेरा ये टॉपिक है या कुछ का कोई चैप्टर ही छुटा हुआ है तो वो कहते हैं सर मेरा ये चैप्टर त्यार करा दीजिए और आउनलाइन सर आप बता दिये कि किस्स हमें अवैलेबल हैं तो हम लोग इससे जुनना चाहते हैं इसके लाब आई टी जेई है नीट है नीट में कुछ कोश्च कर रहे हैं इतना ज्यादा आपका प्यार है तो मुझे भी आपसे ऑनलाइन जुड़ना चाहिए तो इसके लिए मैंने नीचे एक वाट्सेप नंबर में आपको दे रहा हूं यह वाट्सेप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं अगर आप इंट्रेस्टेड हैं क्लास लेने क आप जोड़ सकते हैं देखें यह चैनल जो शुरू हुआ था वह इसी लिए शुरू हुआ था कि कि जितने ज्यादा से मैक्सिमम स्टूडेंट के पास जो है वह अप्रोच आए और दूसरा कि मैक्सिमम स्टूडेंट इससे लाव उनको मिले उनका जो जो मिस कॉंसेप्ट रहता है कि सर ये बोल देंगे तो ऐसा हो जाए का ये बोल देंगे तो ऐसा हो जाए वो केमेस्ट्री में मिस कॉंसेप्ट उनका खतम हो और एक जो प्रॉपर एक्स्प्लेनेशन होती है जिसकी बज़े से कोई चीज हो रही है वो उनको प्रॉपर एक्स्प्लेनेशन मिले और मैंने इसी बजय से बहुत सारी वीडियो जो है वो अपलोड किये हैं बट उसके बाद भी आप लोगों के काफी सारे डाउट रहते होंगे और डेफिनेटरी रहने भी चाहिए क्योंकि जो पढ़ता है डाउट उसी के ही आते हैं और उसी की ही डिमांड भी रहती है कि हाँ मुझे अच्छा करना है UP Board के जो स्टुडेइंट है हिंधी मीडियम के जो स्टुडेइंट है उनकी भी डिमांड आ रही है कि सर हमको ये तैयार करा दिजे हमको ये तैयार करा दिजे तो CB,C Board, UP Board, IASC Board ये सब से जो है कुछ ना कुछ student जो है वो लिखते रहते हैं कि sir मैं फला जगे से हूँ मैं sir जारकंड से हूँ मैं sir 36 गड़ से हूँ मैं जो हूँ इदर पे itava side का हूँ तो इस तरह से messages आते रहते हैं और मैं आप से कैसे जुड़ सकता हूँ मुझे आप से online classes पढ़ने ही है कुछ तो topic भी लिख देते हैं सर मेरा ये topic भी है मुझे सर ये पढ़ा दीजिए ये करा दीजिए ये बता दीजिए इस तरह से देखें आपके growth में जो मेरा participation हो सकता है वो मैं participate करने के लिए तयार हूँ मेरे को बहुत ज़्यादा खुसी होगी कि आपका मेरी budget से selection हो जाए हलाकि ये मान के चलिए कि मेरा role जो होगा बहुत ही minimum रहेगा आपकी ही मेहनत जो होगी आप इस पे message करिएगा मैं पूरी की पूरी detail दूँगा आपको और मैं कोशिस करूँगा कि मैं आपसे जुड़ सकूँ तो बस इसलिए ये वीडियो मैंने अभी बनाया हुआ है इस वीडियो में बस इतना ही तो के thank you Dear friends अब इसको देखते हैं लिखाए कि सर टीचिंग में मुझे 10 years का PGT का experience है क्या interview के समय इसको बताना बताने से अच्छा impression पढ़ेगा या फिर interview और tough हो जाएगा लिखे एक बात मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको 10 years का experience है तो इसका impact जो होगा वो बहुत ही अच्छा पढ़ने वाला है क्योंकि मैं आपसे लगातार बोलना हूँ कि KBS में जो experience teacher होते हैं उनको ज़्यादा priority दी जाती है वो चाहें KB के TKB में experience हो KB में वो ad hoc पर पढ़ाए हो या मतलब कि contractual base पर पढ़ाए हो या फिर वो कहीं और जगह पर पढ़ाए हो तो उनको वो experience teacher को लेना चाहते है वो चाहते हैं कि जो दूसी जगह की experience teacher है वो है अब interview tough हो जाएगा तो भाई tough हो जाएगा तो कोई डिक्कत रही ना आपने तो पढ़ाया हुआ है तो आप अपने topic को तो अच्छा से बढ़ाएंगे अच्छा से deliver करेंगे कोई भी दिक्कत जो है वो आएगी मान लिए कि जो topic उन्होंने दिया है उसमें आपका uncomfortable हैं तो आप politely मना कर सकते हैं कि सर इस समय ये point मेरे को दिमाग से miss हो रहा है तो आप मुझे दूसरा बता दिये मैं उस topic को बता देता हूँ ठीक है या फिर वो आपको अपनी choice को दे देंगे कि सर आप अपने जो इस topic में comfortable है आप उसमें पढ़ाईए ठीक है तो आप इस तरह से पढ़ा सकते हैं interview को बिल्कुल भी negative मत लीजिए बिल्कुल healthy environment रहता है कोई भी समस्या नहीं आती है ठीक है न बिल्कुल भी tension ना लीजिए और इसको बताईए बताने से आपका जो है वो positive effect ही पड़ेगा अगर थोड़ा set of interview हो भी जा रहा है तो वो आपके पच्छ में ही जाएगा ठीक है न आपके favor में ही रहेगा वो ठीक है न तो उसकी tension आप मत पालिए आप जरूर बताईए ओके थैंक यू